मस्कार क्या रासिफल आ रहा है किस प्रकार का आपका टाइम जुन रहेगा किस दिन आप अच्छा काम कर सकते हो क्या फलादेश लेके आ रहे हैं सारे नौग्रह इसके उपर विशद विचार करेंगे उसे पुर्व एक सुचना अध्यत्म गुरुकुल में वेद, वेदान्त, अश्रादस, पुरान, कर्मकान, पुजापाट, इत्यादी, प्रसिख्यन, पांच साल के लिए साधना जो युवाबर्ग इसमे केरियर बनाना चाहते हैं दाखिला के लिए संपर कर सकते हैं योतिस गुरुकुल में योतिस विज्ञान और वास्तु साथ में समद्रिक विज्ञान, कपाल रखा विज्ञान इत्यादी का साधना हितु संपर कर सकते हैं कर देशी स्वाब अलमन गुरुकुल का भी इस प्रकार का साधना सिविव अडमी शंपर कर सकते हैं अब विचार करते हैं ब्रष रासी ब्रष रासी का एप्रिल मेहना का रासी फल्क ग्रह कोचर इस प्रकार आपके रासी से द्वादस में राहू और छटा स्तान पे केतुदेब का गोचर रासी परिवर्तन होंगे आपके घर से राहू परिवर्तन करेंगे बारा में और आपके छटा स्तान पे जाएंगे केतु इस समय एकादस स्तान में सुर्यदेब और बुद्धदेब का गोचर होने वाला है और गुरु ब्रहस्पती का भी आपका मिन रासी में गोचर होगा अभी दसम में चल रहे हैं सनिदेब नवम से दसम के और गोचर करेंगे तो ये नो के नो ग्रह एप्रिल महिना में रासी परिवर्तन कर रहे हैं इसलिए इस महिना में एक कंक्रिट रिजर्ड तो नहीं आने वाला है लेकिन मिला जुला प्रभाब महिना का आधा दिन और बाकी आधा अलग-अलग प्रभाब आएगा और शुर्य देव का आपके मेश रासी द्वादस भाब में भी चौदा अप्रिल को गोचर आठ अप्रिल को मंगल देव कुम्ब रासी में मकर रासी को परित्याग करके बारा तारीको राहू और केतू आपके द्वादस और शुष्टस्तान पे तेरा तारीको गुरू आपके एकादस्तान पे और उन्तिस तारीको सनिदेव आपके दसमस्तान पे गोचर करने के लिए जा रहे हैं तो सबसे पहले ब्रस रासी बालों का बात करेंगे स्वास्त हेल्थी जुवेल्थ स्वास्त ही संपध है शुक्र देव इस समय आपके रासी से इनका गोचर कुम्ब रासी में होने वाला है और यहां आपका रासी अधिपती गुरु ब्रस पती के साथ कुछ दिन रहेंगे और उसके बाद फिर मंगल के साथ फिर सनी के साथ तो अगर स्वास्त का बात ब्रस रासी बालों के लिए कहा जाए आपका स्वास्त बहुत अच्छा तो नहीं कहा जायेगा लेकिन 70 परशंट अग स्वास्त छीक रहेगा यह आपका रासी से दुत्याद धनस्तान का अगर बात करते हैं तो बुद्ध इस समय आपके निचस्त गोचर करेंगे लेकिन लाबभाब में में गोचर करेंगे तो इसलिए धन प्राप्ति में थोड़ा समस्या तो होगा लेकिन लाबभाब में हर गर अच्छा फल देते हैं तो धन प्राप्ति का योग है लेकिन द्वादस में जब रहुआ जाएंगे तो बृथा भ्रह्मन मानसिक विब्रहंती और इस समय जो जात्रा देंगे जात्रा में भी कश्ट धन जरूर आएगा नो डाप लेकिन उसमे रहता है अब स्वास्त और धन के बाद पराक्रम का बात अगर करें तो पराक्रम इप्रिल 13 के बाद आपके पराक्रम स्थान पर गुरू ब्रस्पति का दृष्टि आने की कारण आपके अंदर पराक्रम बढ़ेगा अच्छा होगा उर्जा बढ़ेगा काम पे आप ब्यस् आपके अच्छा संपर्क दिख रहा है अब भूमी भवन भान का कारक्रम पहले तो में डाशी में रहेंगे जब तक ठोड़ा डाउन चलेगा लेकिन मेस में उच में आने के बाद थोड़ा अच्छा होगा लेकिन उसके बाद रहो के साथ गोचर तो बहुत बढ़िया इस स पुद्ध नीच का रहेंगे तब तक इसमें थोड़ा सा डाउन थोल रहेगा, तो इसमें भी बहुत अच्छा रेजल्ट मैं नहीं कहूंगा बुरसवालों के लिए, मिला जुला प्रभाव रहेगा, फिप्टी-फिप्टी का अंकड़ा रहेगा, नौकरी और केरियर खेत्र दसमस्तान, तो ये लेकिन आपके लिए the best होने वाला है, मान सन्मान प्राप्ति का योग है, ब्यस्त रहेंगे काम में, काम में आपका लोग प्रसंसा भी करेंगे, लेकिन उन सब के बाव्यूत क्योंकि शनी और मंगल का यूती, तो थोड़ा सा टेंशन रहेगा, करम एकोनोमी एंड बेनिफिट का बात करें, फिनांस का बात करें और ऐसा का अगर बात करें, तो ये भी आपका गुड कंडिशन पे रहेगा, आएगा, लेकिन क्योंकि वे भाब भी आपका बहुत सुपर एक्टिवेट राहू के द्वारा हो रहा है, के तो कादुस्टी भी ह और फिर वहां सनिदेप का बिदुस्टी उन्तिस तारीक में हो जाएगा, तो इस खित्र पे मैं कहूंगा, इस नाट सो गुड ब्रसव रासिबालों के लिए, ब्रसव रासिबाले सबसे ज़्यादा समस्या लेके आ रहे हैं ये राहू के माध्यम से, और बाकी इनका स्थि भ्रसाथि ले दे के ठीक है, और 12 में ही आपका घ्रहण होगा, 12-6 12 का एक्सिस में घ्रहण होने वाला है, तो इसलिए इस समय आपको है watt के पड़तीबी इस्भके स इसमें साब्धन बिना फल्तु का पचड़ा का काम इस समय आपको बढ़ाएंगे जिसमें धन तो आएगा लेकिन कोई काम का नहीं वो धन उसी खेतर पर ही आपका खर्चा हो जाएगा तो इसलिए ब्रिसरेसी बालों का ये स्वासंतान का खेतर हो भागय का खेतर हो और स्वा इसके बारे में बात करता हूँ तो आपके लिए जो चंद्रास्ट्रम ब्रिसरेसी बालों के लिए आरा है वो आपका जिस दिन चंद्रमा का घोचर धनूरासी सर्जेटरीयस में होगा याँनी 21 अप्रिल 22 अप्रिल बीस एक्किस बाईस अप्रिल ये टाइम जोन आपका रहेगा चंदराश्टम तो इस समय आपको थोड़ा सा सापधानी चूर्चपिट एक्सिडेंट काम में बाधा आना बाधर जोन पर रहेगा काम होते होते जाएगा रूख जाएगा तो इसमें थोड़ा सा आप सोच समु समा थोड़ा सा आपको काम पे ग्रोथ देगा नो डाउट इसके बाद ये जो जिसमें आपको काम पे ग्रोथ और डेवलोप्मेंट का बात अगर कहा जाए तो ये डेट ब्रस रासी बालों के लिए आ रहे है 19 19 को 20 18 19 20 ये आपके लिए थोड़ा सा लोकी प्रियर्ड यहां और आगे बात करेंगे इस महना का एक क्रीम रिजल्ट का बात करेंगे तो ब्रस रासी बालों के लिए फैनल क्या रासी फल आदेश होगा आपका कर्म खेत्र में आप बहुत महनत करेंगे और आगे भी जाएंगे महनत के माध्यम से शरीर 50% स्वास्तिवान रहेगा लेकिन मानसिक दुरबलता इस समय आपको मिलेगा आय फिप्टी फिप्टी रहेगा और नौकिल खेत्र में आपका स्तानंतर का भी संभावना दिख रहा है बैवसाई खेत्र में फल मध्यम रहेगा और एजुकेशन छात्रों के लिए बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता है एक दो तीन को आपको धन प्राप्ति का योग है तीन चार पांच ब्याय योग पांच छे साथ आपका प्रसनता मन प्रसन रहेगा काम पे आगे बढ़ेंगे आठ नो दस थोड़ा सा मानसिक पराधिनिता और डिप्रेशन टाइप आपको मिलेगा दस ग्यारा बारा कार्जय में सफल और सिद्धी योग बता रहा है पारा तेरा चोदा जमेला जगडा जंजट से दूर रहें बाद विबाद से दूर रहें चोदा पंदरा सोला आप अबसाद ग्रस्त हो सकते हैं इसलिए मन को प्रसन रखने का प्रयास करें सोला सत्रा अठ्रा सत्रु के द्वारा हानी और सत्रु का भी हानी अनिस्ट योग अठ्रा उनिस इस समय नुतन बंधु भोई मिलन अच्छा भोजन प्राप्ती और नतन बस्तर का प्राप्ती का भी योग है 20, 21, 22, 23 सारे रिक्पीडा कारिया हानी धन्ख्याय और मानसिक अवसाद चिंता ग्रस्तता 23, 24, 25 देवपुजा धर्मक्हित्र में आगे बढ़ना 25, 26, 27 इस समय भी बहुत अच्छा कारिया सिद्धिकावी योग है लेकिन बाधा है 27, 28, 29 और थलाब जरूर होगा लेकिन 30 को धन्ख्या का भी योग बता रहा है तो ये ले देके ब्रस रासिबालों का एप्रिल महना का रासिपल वीडियो अच्छे लगे तो लाइक, शियार, कॉमेंट, सब्सक्राइब जरूर करिए और संभब्ता कुण्डली विस्टलेशन इस मैं कहूंगा क्यँंकि 9 के 9 गर परिवर्तन हो रहे हैं तो कुण्डली विस्टलेशन करके आगला समय आपको कैसा चलने बाला है, आपकी दसा क्या है और इस समय से गोचर का स्तिति क्या है किस प्रकार का फलादे सुने वाला है आप थोड़ा सा इसके उपर जरूर देख लें संपर्खेतु 9437580589 या फिर 9938727418 धन्यबाद नमस्कर